Hello guys, welcome back to my channel, welcome to finance market, welcome to another video. Guys, Reliance communication limited को लेकर के काफ़ी ज़्यादा लोग अभी भी चिंतित हैं इसके अंदर, क्योंकि यहाँ पे अभी भी कोई भी चीज़ डिस्क्लोज़ नहीं हो पाई है। इसके बीच में मैं आप लोगों के साथ ट्यूसडे के दिन यानी कल के दिन का टारगेट प्राइस हम लोग जांचने और तलाशने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि क्या हो सकता है और आप लोगों को क्या लगता है। आप लोग भी अपने जो भी आपका जो भी आपकी ओपिनियन है, जो भी आपको लगता है, आप मुझे कमेंट सेक्शन के ज़रिए बता सकते हैं। गाइस, यहाँ पे एक्चुअली में हो ही रहा है कि सुप्रीम कोर्ट जो है यहाँ पे अपना एक क्लू निकालने वाला है कि पर्सनल गारंटी वाली जो सिचुएशन है अनिल अंबानी की, क्या उसको इन्वोक किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा। इसके ऊपर अभी सुप्रीम कोर्ट की कॉल अभी तक डिस्क्लोज नहीं हुई है। अब पता नहीं है कि ये चीज़ हेल्ड हुई है या नहीं हुई है, ये चीज़ अभी तक डिस्क्लोज कहीं नहीं हुआ। सीओसी कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स की भी यहाँ पे मीटिंग थी, उसके ऊपर भी कोई अभी तक चर्चा नहीं दिखाई दे रही है सामने। तो जो कुछ आगे होगा वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम लोग आज की इस वीडियो में के अंदर जानने की कोशिश करेंगे कि ट्यूसडे के दिन की क्या स्टेटस हो सकता है, क्या इसकी स्टॉक प्राइस ओपनिंग प्राइस हो सकती है। उससे पहले मैं आपको एक क्विक अपडेट देना चाहता हूं आज के दिन के कारोबार की स्थिति की। देखिए, 2.30 पे ओपन हुआ, 2.25 का लो बनाया और 2.30 का हाई है। यहाँ पे अगर आप देखें तो ट्रेडिंग बहुत कम हुई है। ये ज़्यादातर पोर्शन में अपने अपर सर्किट में लॉक रहा है और टोटल बाइंग क्वांटिटी अगर आप एनएसई के ऊपर देखेंगे तो 10.2 मिलियन यानी one crore two lakh four thousand four hundred one और 2.30 के ऊपर ही क्लोज हुआ, यानी यूसी के ऊपर क्लोज हुआ। यही चीज़ अगर आप बीएसई पे जाके देखेंगे तो बीएसई पे भी 2.28 पे ओपन होने के बाद 2.26 का लो बनाया है और यहाँ पे ऑल टाइम में, पूरे टाइम इंटरवल में, मार्केट का जो टाइम ड्यूरेशन होता है पूरे टाइम में ओवरऑल ये यूसी पे लॉक रहा, अपर सर्किट में लॉक रहा और इसकी 2.28 पे ही क्लोजिंग होती है। टोटल वॉल्यूम अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो nine lakh eighty nine thousand one hundred eighteen. मतलब इसका समझ में आया आपको? इसका मतलब है कि यहाँ पे बीएसई के ऊपर nine lakh eighty nine thousand one hundred eighteen quantities को बाई कर लिया गया और यही चीज़ एनएसई के ऊपर one crore two lakh four thousand four hundred one quantities को बाई किया गया। तो यहाँ आप देखिए जरा कि इतना हाई अमाउंट ऑफ क्वांटिटीज़ को बाई किया जा रहा है, लोग इसके अंदर बाइंग कर रहे हैं और कुछ लोग हैं जो लोग डरे हुए हैं। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन उठता है कि कल के दिन की क्या सिचुएशन रहेगी, कल आपको क्या करना चाहिए, बाई करना चाहिए और या फिर आपको सेल करके निकल जाना चाहिए। देखिए, मेरी तरफ से हमेशा हमेशा आप लोगों को एक ही चीज़ की सलाह रहती है, अगर आपका प्रॉफिट हो रहा है, if you are in profit और आप बहुत ज़्यादा डरे हुए हो, आपके अंदर रिस्क लेने की क्षमता नहीं है, तो आप प्रॉफिट है तो आप वहाँ से चाहें तो निकल सकते हैं। वैसे मेरी तरफ से तो एडवाइस रहेगी कि आप ना निकलें, लेकिन आप चाहें तो निकल सकते हैं क्योंकि पैसा आपका है।
आप अपने पैसे के सबसे बड़े मालिक हैं। मैं कोई नहीं होता हूँ, मैं कौन होता हूँ आपको रोकने के लिए। You are the boss of your money. आपको जो सही लगे आप कर सकते हैं, लेकिन हाँ एक चीज़ जो ज़रूर है, आप अगर लॉस में हो तो लॉस में आप बुक करके बाहर ना निकलो, बेटर है। उसकी जगह पे मैं आपको सलाह दूंगा कि आप और उसमें इन्फ्यूज़ करो कैपिटल, अगर आपको कहीं से सरप्लस अमाउंट में बचा है तो, राइट। क्योंकि अभी आपको काफ़ी ये चीप प्राइस में मिल रहा है। आने वाले समय में कुछ डील अगर हो जाती है आलोक इंडस्ट्री वाली सिचुएशन जैसी, तो यहाँ पे प्राइस काफ़ी डबल डिजिट में चला जाएगा और फिर आप इसको कैश नहीं कर पाएंगे। ठीक है, मैं आपको बार-बार इन सारी चीज़ों के ऊपर अपडेट करने की कोशिश करता हूँ और मोटिवेट करने की कोशिश करता हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर चलिए हम बात करते हैं इसके नेक्स्ट टारगेट की। तो जैसा कि आप देखें यहाँ पे आज यूसी के साथ क्लोज हुआ है, स्ट्रॉन्ग बाइंग है, मतलब यहाँ पे अगर आप देखें तो ज़्यादा ट्रेडिंग भी नहीं हुई है, मतलब सेल ऑफ हुआ है, ऐसा नहीं है, लेकिन आप अगर देखें तो ये काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंट मोड में रहा है बुलिश साइड पे। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट 4.45, 4.55% के हिसाब से नेक्स्ट यूसी अपर सर्किट लग सकता है कल के दिन, यानी 2.40 की ओपनिंग हो सकती है एनएसई के ऊपर। वहीं अगर आप बीएसई के ऊपर देखें तो बीएसई के ऊपर हो सकता है कि यहाँ पे 0.10 पॉइंट ना होकर के 0.11 पॉइंट ऊपर ओपन हो 2.28 से, यानी 2.28 में 0.11 जब आप प्लस करेंगे तो 2.39 आएगा, यानी हो सकता है बीएसई के ऊपर 2.39 के ऊपर ये ओपन हो। I am pretty sure कि ये 2.39 के ऊपर ही ओपन होगा या फिर 2.38 के ऊपर ओपन हो सकता है। इन दोनों में से ज़्यादा चांस है 2.39 के ऊपर ओपन होने के बीएसई के ऊपर। एनएसई के ऊपर मैंने आपको बताया 2.30 में 2.10 प्लस कर दीजिए तो 2.40 के ऊपर ये ओपन होने का ज़्यादा चांस है, राइट। और देखते हैं कल के दिन की क्या सिचुएशन है, कल कितना ट्रेड होता है, कितनी क्वांटिटीज बाइंग होती हैं। सिचुएशन बड़ी रोमांटिक होती जा रही है आने वाले टाइम में, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर को इसकी एनुअल जनरल मीटिंग है और एनुअल जनरल मीटिंग में काफ़ी ज़्यादा लोगों को एक्सपेक्टेशंस हैं, उम्मीदें हैं इस कंपनी से। रिलायंस जियो जो कि अपने नेक्स्ट 5G technology को इंडिया के अंदर लॉन्च करना चाहता है, वो इसी के बेस पे खड़ा है। इस कंपनी को अगर डुबा दिया जाएगा तो रिलायंस जियो कहाँ जाएगी, आप ज़रा सोचिए, दिमाग लगाइए। Reliance Jio is totally standing today on the basis of Reliance communication. तो यहाँ पे ये बात बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बहुत ज़्यादा साफ है कि रिलायंस जियो को अपने बेस को बचा के रखना होगा और उसको ज़िंदा रखना है, ज़िंदा रखने के लिए उसको चलाना पड़ेगा। तो ये छोटी सी एक, एक अपडेट थी। I hope you liked it. If you liked it please give a thumbs up for this video and if you want to share this to your friends, if you like this please do so.
And please don't forget to hit the subscribe button and press the bell icon to get notification. Demat या ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कराना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक को क्लिक करके UPSTOX के अंदर अकाउंट ओपन करा सकते हैं। See you next video tomorrow. Till then take care, thank you.